अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to our channel. Hybrid four double zero seven E S fire alarm system panel के ऊपर बात करते हैं। पहले हम लोग वीडियो आपके लिए लेके आए थे इसकी मुकम्मल कार्ड की डिटेल का। अभी हम आपके लिए आईडी नेक और नेक पावर सप्लाई कार्ड का उसके रिलेटेड अभी बात करेंगे। ये loop cable S L C out हो रही है, यहाँ से आउट होके ये जाती है एफ एम एम में। तो S L C loop out cable plus B plus में रेड कोर को हम लोग टर्मिनेशन करेंगे और B minus negative black cable को हम लोग टर्मिनेशन करेंगे। ये मॉनिटरिंग मॉड्यूल है, इसको शॉर्ट में एफ एम एम बोलते हैं। इसका S L C loop in cable इसमें लगेगा और loop out cable S R P में जाएगा। एस आर पी के ऊपर हम इंशाल्लाह बाद में वीडियो बनाएंगे। अभी इसका जो एफ एम एम का इसका आउटपुट केबल मैनुअल रिलीज़ में जाएगा, मैनुअल रिलीज़ पुल स्टेशन है तो उस पर भी बात करेंगे। अभी इसकी टर्मिनेशन देख लेते हैं। इसकी पॉजिटिव दोनों केबल जो है लूप इन की, वो एक नंबर इसके ऊपर दिया हुआ आता है, उसमें टर्मिनेशन कर देंगे। और दोनों ब्लैक जो लूप इन और लूप आउट, लूप की दोनों केबलें वो दो नंबर टर्मिनल में टर्मिनेशन कर देंगे। और आउट केबल चार नंबर में इसका रेड पॉजिटिव, जो इसका एफ एम एम का लूप आउटपुट केबल चार में पॉजिटिव और तीन में नेगेटिव टर्मिनेशन कर देंगे। ये हमारे पास S L C F M की एफ एम एम की आउटपुट केबल है, ये आएगी मैनुअल रिलीज़ में। तो ये हमारे पास मैनुअल रिलीज़ है, हम इसकी टर्मिनेशन कैसे करेंगे चलिए हम वो लोग देख लेते हैं।
देखते हैं कि इसके अंदर एक स्विच है जो नॉर्मल पोजीशन में है, वो डाउन साइड पे है। अब टर्मिनेशन किस पॉइंट पे किया जाए, यह हमारे पास मुख्तलिफ पॉइंट्स हैं कि हम लोग कहाँ पे इसको टर्मिनेशन करें, वो चेक करने के लिए हम लोग मल्टीमीटर का यूज़ करते हैं ताकि आपको आसानी से मालूम हो जाए कि इसको कहाँ पे टर्मिनेट किया जाता है। इसको इसको हमने पहले ही बज़र पे रख लिया है मल्टीमीटर को। ये देखें कंटिन्यूटी मिल रही है। अब हम लोग चेक करेंगे कि हमें ये इसकी कंटिन्यूटी कहाँ पे मिलती है। यूजुअली हम यहाँ पे टर्मिनेशन करेंगे केबल को, तो इस पॉइंट पे पहले नॉर्मल में हमें कंटिन्यूटी नहीं मिल रही। जब हम लोग मैनुअल रिलीज़ को खींच देंगे तो उसके बाद ये स्विच ओपन होगा, ये वाला स्विच, इसको कर लेते हैं ऊपर। तो अभी देखते हैं ये हमें सर्किट क्लोज मिल रहा है। तो हम लोग अपनी केबल यहाँ पे लगाएंगे, इसको स्विच को नीचे करेंगे तो यहाँ पे हमें कंटिन्यूटी नहीं मिल रही है। मतलब जब भी कोई ट्रबल आएगा तो मैनुअल रिलीज खींचा जाएगा तो सर्किट को ये क्लोज कर देगा और आगे पैनल को इंफॉर्मेशन। F M M module का सर्किट क्लोज करने के लिए इसके अंदर हमें सिक्स पॉइंट एट का रेजिस्टेंस चाहिए। हमने रेजिस्टेंस भी डाल दिया है। अभी इसकी टर्मिनेशन कर लेते हैं। मेक श्योर कर लेना है कि हमारी केबल लूज़ ना हो और यहाँ से खींचने से निकले भी नहीं। जैसा कि आपको पहले बताया है कि कंटिन्यूटी हम लोग का यहाँ से यहाँ मिल रहा था, तो हम लोगों ने उसी पॉइंट के ऊपर इसको टर्मिनेशन कर दिया है। हमारा ये F M M module zero nine है, तो हम इसको एड्रेस डाल लेते हैं। लाज़म एड्रेस डालना है, कभी नहीं भूलना एड्रेस, नहीं तो आपको आपका जो मतलूबा टारगेट है वो नहीं मिलेगा।
आपने देखा कि हमारा एम पी एस जो है वो एक्टिव हो गया था और जो अलार्म दे रहा है वो मॉड्यूल ज़ीरो नाइन है। हमने आपके सामने मॉड्यूल ज़ीरो नाइन को एड्रेस दिया था, उसी एड्रेस को लेके ये हमें बता रहा है और जो फायर किया था वो एम पी एस है। हमारे ऐसे वीडियो को अगर आप सपोर्ट करेंगे तो हम आपके लिए और नए वीडियोस लाते रहेंगे। इसके लिए हमारे चैनल को सपोर्ट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल का आइकॉन दबा दीजिए। Thank you.